तो कनॉट प्लेस पर आम लोगों से माहौल क्या है जानने के लिए 2024 लोकसभा चुनाव में nda बनाम इंडिया गठबंधन की ऐसा लगता था दो महीना पहले कि सीधे सीधे लड़ाई होगी। इंडिया गठबंधन की बहुत सारी पार्टियां इंडिया बनने के बाद से ही आप देखिए शरद पवार की पार्टी टूट गई, उद्धव ठाकरे की पार्टी तो पहले से ही टूटी हुई थी। इसके अलावा अब बिहार में खेला शुरू हो रहा। इसके अलावा इंडिया गठबंधन बनने के बाद nda की एक बैठक हुई, ओम प्रकाश राजभर को यूपी में लाया गया, दारा सिंह चौहान को वहाँ पर लाया गया। तो तमाम जगहों पर समीकरण दोनों तरफ से सेट हो रहे हैं। तो क्या nda और इंडिया के बीच में लड़ाई होगी कि नहीं, आम लोग क्या सोचते हैं, आप क्या सोचते हैं?
मुझे नहीं लगता कि कोई लड़ाई होगी उनकी, क्योंकि आप लहरों के विरुद्ध तैर नहीं सकते। जो समंदर की लहरें हैं, या तो किश्ती उसमें छोड़ दो, अपने आप किराने किनारे लग जाएगी। आप उनकी लहरों के विरुद्ध तैरना शुरू कर दोगे तो कहीं नहीं रहेंगे।
यानी सब लोग समर्पण कर दें?
समर्पण नहीं होना चाहिए किसी भी वक्त। ऐसा है, अपोजिशन भी मत करो, साथ भी मत रहो, खड़े रहो किनारे पे। अब लद्दाख से सिंध नदी चलती है, जिसको एल के अडवाणी जी ने वहाँ हर साल किया है, वो बहुत तेज़ रफ्तार में बहती है सिंध।
मतलब आप ये मानते,
आप उसके विरुद्ध लहरों में ऊपर जाना चाहते हो, वो तो धकेलेगी ही नीचे आपको।
मैं कह रहा हूं तो फिर सबको सरेंडर कर देना चाहिए।
नहीं, किस लिए सरेंडर करना? आपकी आइडियोलॉजी की लड़ाई है, उनकी वो लोगों तक वो आइडियोलॉजी पहुंचाए, ये लोग अपनी आइडियोलॉजी पहुंचाए।
तो आइडियोलॉजी पे कौन राजनीति कर रहा है?
कोई नहीं कर रहा है,
सब तो चुनाव के लिए ही कर रहे हैं।
सब चुनाव के लिए कर रहे हैं। तो उसमें एक ये हो, मैं आपसे एक चीज पूछता हूँ, what do you mean by secularism?
तो लहर, समंदर की लहर किसकी है?
आप मुझे बताइए, इसका जवाब दे दीजिए। आप तो बहुत ज्ञानी हैं, आप बोलते हैं, अच्छा एंकर करते हैं। What is meaning of secularism,
देखिए, राज्य का, मैं कह रहा हूं, राज्य का या राज्य की तरफ से किसी धर्म विशेष का संरक्षण नहीं होना चाहिए।
मुझे बताइए।
राज्य की दृष्टि में सारे धर्मों का समान महत्व होना चाहिए।
तो उसका ये तो नहीं है ना कि आप एक कौम को दूसरी के कौम के लड़ा लो,
कतई नहीं है। अच्छा, आप ये कह रहे हैं कि जो सेकुलरिज्म की बात करके जो लोग राजनीति करते हैं,
है ना? आपको लोगों को तो बांटना नहीं चाहिए ना। देखिए, आज हम एस टी, एस सी, दलित, वो ये सब कर रहे हैं, ये तो हमने ही किया है ना। नहीं तो एक दलित में और मेरे में क्या, उसकी भी हाथ पैर है, मैं भी, मेरे भी वही हाथ पैर है।
ये तो हजारों साल से जातिवादी मनुवादी व्यवस्था ने किया है,
वो नहीं, इसी को तो नहीं, नहीं, ये तो खत्म करना चाहिए था ना। जब इतने सारे लोग हैं, खत्म करना चाहिए था।
अभी हुआ खत्म।
नहीं हो रहा है, क्योंकि जानबूझ के लीडर लोग अपना उल्लू सीधा करने के लिए इसको बांटते रहे हैं।
अगर सत्तर साल में आप नीचे के तबके को लोगों को नहीं कुछ दे सके तो आज आप दोबारा रिजर्वेशन में खड़े करके उनको अलग अलग करके क्यों करना चाहते हैं?
तो रिजर्वेशन तो सारी पार्टियां देती जा रही हैं, आपके हिसाब से नहीं होना चाहिए?
नहीं नहीं, क्यों नहीं होना चाहिए? उसके हिसाब से क्या होना है, जो weaker section of the society है, एक लिमिट तक ये करना चाहिए कि अगर इस फैमिली की इतनी ये है आज के टाइम के हिसाब से इनकम, उसके बाद उनको आप वो कर दो, उनकी एजुकेशन फ्री कर दो।
हाँ,
आपको पता है कश्मीर में कश्मीरी पंडित क्यों भीख मांगने से बच गया? क्योंकि वहाँ एक प्राइम मिनिस्टर था जो बख्शी गुलाम अहमद था, उसने सबके लिए एजुकेशन वहाँ फ्री कर दी। जो कश्मीरी पंडित थे उन्होंने उसका पूरा बाईपुर पूरा फायदा उठाया, उनकी लड़कियों ने, उनके वहाँ जात पात नहीं थी।
अच्छा, आप कश्मीर से?
हाँ, एक टाइम पे मैंने कॉलेज किया है थर्टी थ्री रुपीज़ में ग्रेजुएशन, और वहाँ पोस्ट ग्रेजुएशन पचास रुपये में थी और बसें फ्री थी।
अरे कि
उससे क्या हो गया कि लोगों ने पढ़ना शुरू कर दिया और जब माइग्रेशन हो गई उनको नौकरियां मिल गई। यहाँ पे एक दुकानदार के पास उस लड़के ने काम किया जो बी काम था, दुकानदार को भी फायदा हो गया, वो लड़का सस्टेन कर दिया।
अच्छा, आप कश्मीर में कहाँ?
तो वीकर सेक्शंस ऑफ दी जो सोसाइटी है आप उनको बढ़ाओ, चाहे उसमें ब्राह्मण है, ठाकुर है, मुसलमान है, सिख है, वो कर दिया तो दस परसेंट से क्या हो जाएगा?
देखिए वो बात वो तो दे ही दिया, दस परसेंट इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन को दिया। एक मिनट सुनिए, आप कश्मीर में कहाँ से हैं?
नहीं, आप छोड़ दीजिए उस बात को। मैंने ये कहा कि कश्मीरी पंडित कैसे हिंदुस्तान में सरवाइव कर गया, क्योंकि अजमीश
अरे मैं गया कश्मीर, सुनिए, मैं गया कश्मीर, कश्मीर के गांव गांव में, गांव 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 में सुनिए, जितने
ये जात पात के ऊपर आप हिंदुस्तान को आप लोगों ने बांट दिया जात पात के नाम के ऊपर, उसको उस जाति से तो बाहर निकलने दे दो। चाहे मनुवादियों ने क्या, किन्हों ने क्या, किन्हों ने क्या, लेकिन आज तो समाज को एकजुट कर दो।
कश्मीर में आप जो कह रहे थे, नहीं नहीं सुनिए, मैं दूसरी बात कह रहा हूं।
आप कश्मीर की बात छोड़ दो,
कश्मीर में मैं जितने गांव में गया सारे मास्टर साहब लोग कश्मीरी पंडित ही थे, वहां के लोग बता रहे थे। दूसरी बात, आज भी कश्मीर के लोगों का शिक्षा का स्तर बाकी स्टेट के और बाकी राज्यों से अच्छा है, यह आपकी बात मैं मानता हूं, लेकिन कश
वो इसलिए हुआ क्योंकि वहां एजुकेशन फ्री कर दी गई मुसलमान के लिए, गुजर के लिए, जम्मू वालों के लिए, डोगरों के लिए, बिना जात पात के उन्होंने फ्री कर दिया एजुकेशन। तो लड़के लड़के और लड़कियां पढ़ने लगी। कश्मीरी पंडित से ज़्यादा उनकी लड़कियां तो पढ़ी लिखी है, कोई भी ये अपना पोस्ट ग्रेजुएशन से कम नहीं है, कोई भी।
लेकिन सब प्रदेश की परिस्थितियां अलग अलग है ना।
लेकिन आप छोड़, नहीं नहीं, क्यों है प्रदेश? आप आप बोलते हो कि कश्मीर से कन्याकुमारी तक एक ही है, है ही नहीं ये देश, कहाँ है? आपने बांट दिया है। तमिल बोलता है मैं तमिल हूँ, नॉर्थ इंडियन नहीं आना चाहिए यहाँ पे। आपको पता है वहाँ एक मंत्री राजू करके उसने दिया कि तमिलनाडु में अभी तीन परसेंट ब्राह्मण रह रहे हैं, इनको निकालना है हम लोगों ने। टाइम्स ऑफ इंडिया चेन्नई के एडिशन में आ गया था लास्ट ईयर। आप बताओ, आपके महाराष्ट्र में मराठी लोग ये मांग रहे हैं, अगर बॉम्बे से कॉस्मोपॉलिटन सिटी है, वहाँ बाकी के लोग निकल जाएंगे तो बॉम्बे तो खत्म हो जाएगा, कौन रहेगा वहाँ पे? क्योंकि ये तो आप बोलते हैं ना, पार्टियां तो इस देश को बांट रही है।
तो करा क्या जाए?
आप ये रिजर्वेशन खत्म करके जो ये इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लासेस है, मतलब जो लोग बैकवर्ड है, उनको आप आगे बढ़ा दो जात पात के बगैर, एजुकेशन फ्री कर दो और उनका वो कर दो।
देखिए ऐसा है ये,
आपको पता है कि यहाँ एक फाउंडेशन चलती है जिसमें से आज आपके जम्मू कश्मीर में बाकी जगहों से मुस्लिम आईएएस और आईपीएस बन रहे हैं। वो इसलिए कि एक फाउंडेशन बनाई गई है, जामिया मिलिया में है, वो फ्री एजुकेशन देती है, वो उनको बोर्डिंग भी और ये भी। आपने क्या किया हिंदुओं के लिए? उनको तो आपने बखेर दे दिया, खत्म कर दिया।
अरे तो वहां तो हिंदू भी बहुत आईएएस हुए हैं।
आप छोड़ दीजिए, आप छोड़ दीजिए, नहीं है, सारे हिंदू यहीं से चले गए हैं। एक अभी चला गया है जो चीफ सेक्रेटरी बना के गया, वो कश्मीरी पंडित है, बाकी नहीं है, बाकी सब बाहर से।
कहाँ पे क्या वो जो जा,
क्या है? क्योंकि आपके उसका जवाब नहीं दे रहा, हिंदुस्तान को बांटने की कोशिश मत कर लो, बस यहाँ जात पात खत्म कर दो, जात पात के अंदर दीवार मत खत्म कर दो। जो इकोनॉमी, जो गरीब लोग हैं उनको फ्री एजुकेशन दे दो, उनको फ्री बुक्स दे दो, उनको ये, उनको बड़ा, उनका स्तर बढ़ जाएगा।
अरे आर्थिक स्तर के अलावा सामाजिक स्तर भी बहुत बड़ी चीज होती है, और उस तबके में जो लोग पैदा हुए हैं उनको पता चलता है कि सिर्फ आर्थिक स्तर नहीं होते।
ठीक है सर, सामाजिक तो है उस तबके मैंने आपको हर एक बात का एक ही जवाब दिया, समंद समंदर के लहरों के विरुद्ध मत जाओ आप, आप कहीं नहीं रहोगे जो हो गया।
और कश्मीर के ही
अब आप ही खुद कह रहे थे कि ममता ने कहा मैंने इंडिया ब्लॉक छोड़ दिया, उनको एक सीट भी नहीं दी थी। आपके पंजाब के मुख्यमंत्री ने कहा पंजाब में तो एक सीट भी नहीं दूंगा मैं। आज nitish kumar ने कर्पूरी ठाकुर की वजह से दूसरा ही बयान दे दिया और उसने कहा कि फैमिली रूल नहीं होना चाहिए, उसने तो डायरेक्ट Lalu और उसके बेटों को किया।
हाँ तो ये तो हो, हो ही रहा। हाँ हाँ, उसी बयान से तो अंदाजा निकल रहा है कि nitish जी कुछ करने वाले हैं।
नहीं, जो भी वो करे या न करे, लेकिन स्टेटमेंट तो दे दिया उसने। आप बताइए लोगों के ऊपर ये है, क्योंकि अभी भी कुछ पॉलिटिकल लीडर ये समझते हैं कि हिंदुस्तान के लोग बेवकूफ़ है। नहीं है, आज इंटरनेट पे चलता है, उनको पता है अमेरिका में क्या हो रहा है, फ्रांस में क्या हो रहा है, तो अपने देश के बारे में नहीं पता होगा।
हाँ जी, आप भी कुछ कहना चाहते हैं?
नहीं, बस ये हमारे लीडर हैं जी, ये हमारे लीडर हैं, लीडर
हाँ, तो ये जो बोल दिया उसी का
बस।
बाकी रहा कश्मीरियों का बात क्या,
आजकल यही चल। हाँ,
हिंदुस्तान जिंदाबाद, भारत जिंदाबाद।
हिंदुस्तान के लोगों, आपके यहाँ 540 लोकसभा मेंबर है, क्या उनको पता है कश्मीर में क्या हो गया क्या नहीं हुआ? नहीं पता है उनको।
कितने लोग आपके पार्लियामेंट में बोलते हैं? दस आदमी, बारह आदमी, बाकी तो हाथ खड़े करते हैं, दूसरा एमपी उसको हाथ खड़ा कर देता है, उसको पता ही नहीं होता कि इसने बोला क्या है।
नहीं, ये तो बात आपकी सही है, कश्मीरी पंडितों का दर्द भी।
नहीं, आप वो छोड़ दीजिए उसको, हमने अपने दर्द को संभाल लिया है और भीख नहीं मांगा। जिन लोगों ने ये कोशिश की कि ये लोग भीख मांग लें, उनके नहीं, वो तो ठीक है, वो जा रहा है, ठीक है, वो ठीक है।
अच्छा, इस इस सरकार का काम कैसा रहा दस साल में कश्मीर के लिए? हाँ ठीक ठीक रहा।
काम तो बराबर है,
खासकर दो अठारह
तीन सौ सत्तर हटने के बाद तो और
बहुत अच्छा, बहुत अच्छा।
दो हज़ार अठारह के बाद जो काम वहाँ हो रहा है, आज कश्मीर चाहे देखिए 99% मुस्लिम है कश्मीर में, लेकिन जो आज कश्मीर जिस तरह से प्रोग्रेस कर रहा है, जितने गांव वहाँ संपन्न है, आज आपके हिंदुस्तान में तो थोड़ी सी बारिश हो जाती है, बेचारे उनके हट सी है, अब उनकी बात नहीं करती हूँ क्योंकि डिवाइड किया गया है उनको।
एक मेन तो रीजन है 370 हट गया, वो सिर्फ 370 हटने के लिए है।
हाँ
ये भाई दलित है, इसको नहीं हम इसको उस योजना में लाए, इनको
370 हटने के बाद हुआ ये।
हाँ जी, आप कहाँ से हैं?
कुछ नहीं होता।
कश्मीर से ही,
तो आप तो नब्बे के बाद पैदा हुए।
कश्मीरी पंडित। बिल्कुल। मैं अ, यहाँ दिल्ली बॉर्न हूँ।
हाँ, तो देश के हालात पे और सियासी समीकरणों पर आपका क्या कहना?
देखिए, bjp जो इस टाइम रूलिंग पार्टी है, बहुत अच्छा कर रही है और
हाँ, ये आसान।
चाहे किसी भी वे में आप ले लीजिए, चाहे सामाजिक उससे ले लीजिए, एजुकेशन में ले लीजिए, हेल्थ में ले लीजिए, इंफ्रास्ट्रक्चर में ले लीजिए, और हमारे देश के प्रधानमंत्री ने हमारे देश के प्रधानमंत्री ने हमारी प्रेजेंस हमारे देश में नहीं, पूरा ग्लोबली हमको एक एस्टेब्लिश कर दिया है।
यहाँ यहाँ पॉपुलेशन के बारे में कोई नेता बात नहीं करता। अब चाइना देखो, उसकी पॉपुलेशन कहाँ से कहाँ आ गई। हिंदुस्तान ने चाइना को भी सर पे पकड़ा, क्योंकि यहाँ के पॉलिटिकल लीडर को वोट चाहिए।
आज आप किसी भी किसी भी देश में चले जाइए, चाहे वो कोई भी देश हो, हिंद हिंदुस्तानी की है, भारतीय की एक अलग एक अलग पहचान है और एक अलग सम्मान है उनकी नज़रों में।
कहते हैं बॉम्बे में एक कहावत थी, एक ने एक से पूछा, भैया मैं वो उस साइड पे तुम्हारी सैर
ये हमारी हमारी देश की सरकार, हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र।
आप क्या करते हैं?
कराना चाहता हूँ, तुम कैसे पहुंचे उस, उसने कहा यार मुझे पता नहीं, मैं तो पैदा ही
मैं एक मल्टीनेशनल कंपनी में हूँ।
चलिए ठीक है, आप जरा दूसरी तरफ चलते हैं।
इसी साइड से हो गया हूँ, मैंने ये सड़क कभी पार ही नहीं।
तो।